हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके प्यारे यूट्यूब चैनल Examtakwarriors पर। दोस्तों BIS और NCTE की इंग्लिश की क्लासेस की डिमांड बहुत ज़्यादा थी, तो उस क्लासेस को लेकर मैं हाजिर हूँ अपने यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों ध्यान से चीज़ों को समझिएगा, इक्यावन से लेकर साठ तक, ठीक है ना, इक्यावन से लेकर साठ तक यहाँ पे दे रखे हैं और उसमें क्या है, चूज द करेक्ट अल्टरनेटिव, यानी कि आपको फिलअप करना है। क्या है दोस्तों, यहाँ पे फिल करना है और आपको करेक्ट जो है फिल करना है। तो ध्यान से वीडियो को अंत तक देखिएगा। चैनल पर पहली बार है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा, क्योंकि आप सभी को BIS के लिए शानदार सारे पोस्ट के लिए क्लासेज मिल रही है, ठीक है ना। चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। क्वेश्चन है डैश डैश है, is the greatest virtue virtue forgiveness रहेगा या फॉरगिवन रहेगा या फॉरगिव रहेगा या फॉरगिवन रहेगा। दोस्तों यहाँ पे चीज़ों को देखिएगा, हम फिल क्या कर सकते हैं, ध्यान से वीडियो को देखिएगा। Forgiveness, forgive, are forgiven, are forgiving. दोस्तों यहाँ पर हम बात करेंगे तो यहाँ पे जो राइट आंसर इसका होने वाला है वो होने वाला है दोस्तों option number A, forgiveness. Forgiveness मतलब होता है दोस्तों क्षमाशीलता। क्या हो जाएगा, क्षमाशीलता। और वर्च्यू मतलब होता है दोस्तों गुण, वर्च्यू मतलब होता है गुण और ग्रेटर मतलब होता है मान लीजिए मतलब महान। तो यहाँ पे जो क्षमाशीलता है दोस्तों मानव का एक महान गुण है। जी हाँ दोस्तों, जो क्षमाशीलता है ना वह मानव का एक महान गुण है। तो यहाँ पे फॉरगिवनेस के साथ आप चले जाओगे, ठीक है ना। यहाँ पे थोड़ा सा डिटेल में हम देख लीजिए, एक्सप्लेनेशन भी थोड़ा सा आप देख लीजिए, ठीक है ना। किसी भी तरह का कोई भी दिक्कत आपको नहीं होने वाली है। चलिए दोस्तों आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। दोस्तों अगर हम बात करेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ से, यहाँ देखिएगा, यहाँ पे द डैश डैश है issue on India as a tourist destination is really interesting. तो यहाँ पे दोस्तों यहाँ पे देखिएगा, यहाँ पे फिलहाल के लिए यहाँ पे है ऑप्शन नंबर डी। क्या है दोस्तों, ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा, द लेटेस्ट इश्यू। जी हाँ दोस्तों, the latest issue on India as a tourist destination is really interesting, यानी कि रिक्त स्थान में लेटेस्ट अर्थात मोस्ट रिसेंट, यानी सबसे हाल का प्रयोग दोस्तों क्या हो जाएगा, उचित रहेगा, यानी कि लेटेस्ट रहेगा। क्या रहेगा, लेटेस्ट। आइए अगले क्वेश्चन की तरफ आते हैं। Share prices are starting to look dash dash है अप इन ओवर आउट। दोस्तों यहाँ पे ध्यान से चीज़ों को समझ लीजिएगा। शेयर प्राइसेस यानी कि आर स्टार्टिंग टू लुक, यहाँ पे अप रहेगा या इन रहेगा या ओवर रहेगा या आउट रहेगा। तो दोस्तों रिक्त स्थान में हम बात करेंगे आपका प्रयोग उचित होगा, आपका प्रयोग दोस्तों क्या हो जाएगा, उचित रहेगा। चीज़ों को समझिएगा, यहाँ पे ध्यान से देखिएगा, लुक हो जाएगा और हम क्या लगा देंगे, अप लगा देंगे। तो लुक आपका जो अर्थ होता है दोस्तों वो होता है इम्प्रूव। क्या होता है, इम्प्रूव, यानी व्यापार अथवा किसी व्यक्ति की स्थिति में सुधार होना। यानी कि यहाँ पे लुक अप का जो अर्थ हो जाता है वो हो जाता है स्थिति में दोस्तों सुधार होना, क्या हो जाता है, स्थिति में सुधार होना, लुक अप का अर्थ ही यही होता है सुधार होना। तो यहाँ पे share prices are starting to look up again, यानी कि जो दोबारा व्यापार में क्या हो जाएगा, स्थिति दोबारा दो, जो है दोस्तों क्या हो जाएगी, सही हो जाएगी। यहाँ पे एक्सप्लेनेशन भी देख लीजिए, यहाँ पे एक्सप्लेनेशन के साथ मैं दोस्तों यहाँ पे चलता हूँ, ठीक है ना, यानी कि लुक के साथ आप आपका प्रयोग दोस्तों करते हैं तो लुक अप हो जाएगा, ठीक है ना। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ आ जाते हैं दोस्तों। चैनल में पहली बार है तो वीडियो को लाइक करने के साथ साथ चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा, ठीक है ना। अगला क्वेश्चन है, ध्यान से देखिएगा, Hana went with Yamu Yumi dash dash the bedroom. यहाँ पे क्या रहेगा दोस्तों, यहाँ पे चीज़ों को देख लीजिएगा। जब कभी भी, ठीक है ना, जब कभी भी तेजी के साथ कोई चीज़ अंदर जाए, ठीक है ना, यानी कि आप कमरे में तेजी के साथ आते हैं या कमरे में से क्या करते हैं, तेजी के साथ दोस्तों बाहर जाते हैं, ठीक है ना, तेजी के साथ क्या करते हैं, बाहर जाते हैं, तो गति होता है ना। तो जब यहाँ पर दोस्तों गति होना, वहाँ पे हम इंटू का प्रयोग करते हैं। किसका यूज करते हैं दोस्तों, इंटू का यूज करते हैं। अर्थात हम यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए के साथ जाने वाले हैं। किसके साथ, ऑप्शन नंबर ए के साथ दोस्तों जाने वाले हैं। क्योंकि दोस्तों देखिए, जब वो हना जो है यूमी के साथ जो है बेडरूम में जाएगी तो सिंपल सी बात है, थोड़ा गति के साथ जाएगी, रुक रुक कर कोई थोड़ी ना जाएगा। तो यहाँ पे हम इंटू के साथ ऑप्शन नंबर ए के साथ दोस्तों जाने वाले हैं, ठीक है ना। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ आ जाते हैं। चीज़ों को देखते चलिएगा और अंत तक वीडियो को जरूर देखिएगा, ठीक है ना। यहाँ देखिए, a few students knew the answer dash dash would not they, did they, did not they, don't they. तो दोस्तों यहाँ पे बात करते हैं, a few students knew the answer, यानी कि एक कुछ स्टूडेंट ऐसे थे जो उस प्रश्न का क्या करते थे, उत्तर जानते थे, प्रश्न का उत्तर जानते थे। तो यहाँ पे किसके साथ जाने वाले, जैसा कि आप देख रहे हैं दोस्तों, यहाँ पे, यहाँ पे क्या दे रखा है, option number C did not they. तो यहाँ पे रीजन देखिए, रिक्त स्थान में डिड नॉट दे का प्रयोग उचित है या वाक्य क्वेश्चन टैग फॉर्म में। जी हाँ दोस्तों, ये जो, ये जो वाक्य है ना वो क्या है, क्वेश्चन टैग फॉर्म में है। तो या तो आप डिड नॉट दे लगाएंगे या तो आप वुड नॉट दे लगाएंगे। तो डिड नॉट दे का प्रयोग उचित है। क्वेश्चन टैग प्रश्न का यह नियम होता है, चीज़ों को समझ लीजिएगा। क्वेश्चन टैग प्रकार के प्रश्नों का नियम होता है कि वे सब्जेक्ट व वर्ब के अनुरूप हो। नियम अनुसार चूंकि वाक्य में कोई स्पेशल वर्ब नहीं है, कोई भी स्पेशल आप जो है वर्ब नहीं देख रहे हैं, ठीक है ना। और चूंकि स्टेटमेंट जो है ना वो क्या दिखा, नकारात्मक नहीं है, तो नकारात्मक नहीं तो फिर दोस्तों आप इसके साथ जाएंगे, ठीक है ना। यानी कि आपका यहाँ पे क्या हो जाएगा, जो रूल यहाँ पे बनने वाला है, special verb plus not plus pronoun यहाँ पे बनेगा। तो a few students knew the answer, यानी कि ऑप्शन सी के साथ आप यहाँ पे चले जाओगे, ठीक है ना।
एक सेकेंड, नीचे क्वेश्चन और था जो छूट जा रहा था दोस्तों, उसको देख लेते हैं। Mohan essays dash dash the first prize yours gets the second. जी हाँ दोस्तों, इसका पीडीएफ आपको पूरा का पूरा आंसर सही जो है टेलीग्राम पे मिल जाएगा, मैं आज ही इसको सेंड कर दूंगा, ठीक है ना। तो अगर आप चैनल पे हैं सब्सक्राइब कर लीजिएगा, इस टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लीजिएगा, ठीक है। तो यहाँ पे मोहन से से डैश डैश है, तो दोस्तों यहाँ पे अगर हम बात करते हैं किसके साथ जाने वाले हैं, तो ऑप्शन नंबर ए के साथ। जी हाँ दोस्तों, ऑप्शन नंबर ए के साथ हम यहाँ पे चले जाएंगे, ठीक है, ऑप्शन ए। तो रिक्त स्थान में गेट्स जो कि सिंपल चूंकि देखिए मोहन एस मोहन का एस जो है ना गेट्स यानी कि जो है फर्स्ट प्राइज पाता है, ठीक है ना। तो यहाँ पे प्रेजेंट इंडेफिनिट के तहत यहाँ पे जाएंगे। अगला क्वेश्चन हमारे पास सामने आ जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं तो हमारे सामने अगला क्वेश्चन है, काफी धांसू सवाल है, ध्यान से देखिएगा। A hostile a hostile crowd try to dash dash the chairman from delivering his. यहाँ पे देखिएगा प्रिवेंट की अगर हम बात करें, हॉस्टाइल क्राउड ट्राइड यानी कि एक हॉस्टाइल ने क्या किया, ट्राइड किया ताकि चेयरमैन अपना स्पीच जो है ना, जो अपना भाषण है ना, उसको डिलीवर ना कर पाए, ठीक है ना। तो क्या करने के लिए, इरिटेट नहीं करेगा, इम्पेक्ट नहीं करेगा, डिस्टर्ब नहीं करेगा, वो प्रिवेंट मतलब होता है रोकेगा, वो रोकने का प्रयास करेगा ताकि चेयरमैन का स्पीच ना हो पाए, ठीक है ना। अगले क्वेश्चन की तरफ आ जाते हैं, देखिएगा the education department has brought dash dash certain changes in the evaluation system. यानी कि जो है दोस्तों, जो एजुकेशन यानी कि जो शिक्षा विभाग है ना, वो क्या कुछ एजुकेशन सिस्टम में बदलाव लाया है, ठीक है ना, ताकि जो है एजुकेशन को सुधार सके। तो यहाँ पे किसके साथ, ब्राट के साथ हम दोस्तों किसका यूज करने वाले हैं, तो दोस्तों देख ध्यान से देखिएगा, सबसे पहले सबसे पहले यहाँ पे चीजों को समझ लीजिएगा। तो रिक्त स्थान में हम यहाँ पे जाने वाले हैं ऑप्शन नंबर बी के साथ, ब्राट अबाउट रहेगा। क्या रहेगा दोस्तों, brought about, brought about certain changes in the evaluation system, यानी कि अबाउट का प्रयोग उचित होगा, ठीक है ना। अब यहाँ पे जो ब्रिंग अबाउट का मतलब होता है वो क्या होता है, वो भी तो जानना जरूरी है आपके लिए। ब्रिंग अबाउट का मतलब होता है कुछ घटित करना, यानी कि कुछ चेंज करना, कुछ घटित करना अर्थात कुछ बदलाव करेंगे, ठीक है ना। तो यहाँ पे चूंकि यहाँ पे ब्राट है तो सेकेंड फॉर्म में कोई दिक्कत नहीं है, यानी कि हम जाएंगे ऑप्शन नंबर डी बी के साथ। थोड़ा सा डिफरेंशन देख लीजिए यहाँ पे। चलिए आते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। कह रहा है dash dash you get me this tables from the pharmacy, यानी कि यहाँ पे जो डैश डैश है मे रहेगा, नीड रहेगा, कैन रहेगा या शुड रहेगा। दोस्तों रिक्त स्थान में कैन का जो प्रयोग है ना, किसका, कैन का जो यहाँ पे यूज है वो जो है दोस्तों सही है, ठीक है ना। देखिए दोस्तों मैं अपने यूट्यूब चैनल पे आप सभी को विथ प्रूफ दिखाता हूँ, ठीक है ना।
विद प्रूफ एक्सप्लेनेशन दिखाता हूँ ताकि आप सभी को लगे हाँ सर जो है सही चीज़ें दिखा रहे हैं। ये नहीं कि मैं एक्सप्लेनेशन कोई और दिखा रहा बता रहा हूँ आपको कुछ और दिखा रहा हूँ, ऐसा नहीं दोस्तों। एक्सप्लेनेशन साथ में रखता हूँ आपके ताकि आप भी चीज़ों को समझे, हाँ जो चीज़ें दी जा रही है Examtakwarriors पर वो सही है। रिक्त स्थान में कैन का प्रयोग उचित होगा। कैन का जो प्रयोग होता है ना, शारीरिक, मानसिक, परिस्थितिगत, सामर्थिक जो क्षमता होती है ना उसको व्यक्त करने के लिए दोस्तों किया जाता है। तो यहाँ पे हम कैन के साथ दोस्तों जाने वाले, अर्थात ऑप्शन नंबर सी के साथ जाने वाले। चलिए दोस्तों next question, the poor can hardly make both ends, might रहेगा, मीट रहेगा, मीट मेट रहेगा। तो दोस्तों यहाँ पे रिक्त स्थान में मीट का प्रयोग दोस्तों क्या रहेगा, उचित रहेगा। M double E T meet मतलब होता है मिलना। द पुअर हार्डली मेक्स, ध्यान से देखिएगा, the poor can hardly make both ends meet, रिक्त स्थान में मीट का प्रयोग उपयुक्त होगा। मेक बोथ एंड्स मीट एक ईडियम है। जी हाँ दोस्तों, क्या है, ईडियम है, और मेक बोथ एंड्स मीट एक ईडियम है दोस्तों। आइडियम फ्रेजेस आपके एग्जाम में दोस्तों कंफर्म पूछे जाएंगे, तो मैं प्रयास करूँ आप सभी के एग्जाम में ईडियम फ्रेजेस आए, जिसका तारतम्य होता है खर्च चलाने लायक किसी प्रकार कमा लेना। जो दोस्तों गरीब होते हैं ना, वो क्या करते हैं, किसी तरीके से खर्च जो है चलाते हैं अपना। सेम टू सेम यहाँ पे हम ऑप्शन नंबर बी के साथ जाते हैं। ईडियम फ्रेजेस भी दोस्तों एग्जाम में आएंगे तो ध्यान रखिएगा, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ आते हैं, ध्यान से देखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है एबेस। जी हाँ दोस्तों, एबेस का मतलब क्या होता है, एलिवेट होता है, सीज होता है, बेलाइट होता है, माउंट होता है। जी हाँ दोस्तों, एबेस का मतलब अगर हम बात करेंगे, ध्यान से चीज़ों को समझिएगा। एबेस का जो मतलब होता है दोस्तों वो होता है स्वयं का या दूसरों का अपमान करना। तो ऑप्शन ए के साथ जाने वाले हैं दोस्तों, क्योंकि यहाँ पे एक बात और चीज़ों को थोड़ा सा इकसठ से लेकर जो तिरसठ तक के क्वेश्चन थे दोस्तों, थोड़ा सा मैंने आपको बताया नहीं। यहाँ से देखिए साठ है ना, फिर यहाँ से इकसठ आ गया, तो वहाँ से आपको यहाँ पे क्या करना है, आप सभी को इसका अपोजिट बताना, पहले ही बता दे रहा हूँ। क्या बताना दोस्तों, आप सभी को इसका एंटोनिम बताना है। क्या बताना है, एंटोनिम बताना। तो आप घबराइएगा मत। एबेस, एबेस का मतलब होता है दोस्तों क्या बताया, स्वयं का या दूसरों का अपमान करना। तो यहाँ पे जो ए रहेगा, ए का मतलब क्या होगा, एलिवेट। एलिवेट का मतलब होता है दोस्तों अपमान नहीं करना, किसी व्यक्ति को उच्च दिखाना, प्रतिष्ठित करना, सम्मान दी, सम्मान देना। तो एबेस का अर्थ होता है दोस्तों, बता दिया ना, अपमान करना, दिखाना, और एलिवेट मतलब वो तो उठाना, वो बाकी चीजें जो है रिस्पेक्ट करना। अब यहाँ पे जो अदर आंसर उसकी बात कर लेते हैं। एस सी आई सीज मतलब होता है दोस्तों कब्जा करना, जब्त करना। बेलाइट, बेलाइट का मतलब होता है दोस्तों छोटा करना, महत्व घटाना। माउंट का मतलब होता है चढ़ना, पर्वत या सजाना, ठीक है ना।
चीज़ों को समझ, आप देखिए चीज़ों को समझते रहिए। अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। नेक्स्ट है पेरिलियस। पेरिलियस का मतलब दोस्तों क्या होता है पहले ये जानेंगे, उसके बाद उसका अपोजिट जानेंगे, ठीक है ना। पेरिलियस का मतलब होता है खतरनाक परिस्थिति। कभी-कभी आप होता है आप खतरनाक परिस्थिति में दोस्तों क्या जाते हैं, फंस जाते हैं। तो पेरिलियस का मतलब होता है खतरनाक परिस्थिति, और इसका अपोजिट दोस्तों सिंपल सी बात है क्या हो जाएगा, ध्यान से देखिएगा, यहाँ पे सेफ हो जाएगा। यानी कि इसके आप यहाँ पे क्या है, खतरनाक परिस्थिति में यहाँ पे पेरिलियस मतलब क्या होता है दोस्तों, खतरनाक परिस्थिति में आप यहाँ हैं, और यहाँ पे जो हो जाएगा दोस्तों आप यहाँ पे क्या हो जाएंगे, सेफ हो जाएंगे। क्या हो जाएंगे, सेफ हो जाएंगे। सेफ मतलब क्या होता है दोस्तों, सुरक्षित हो जाएंगे, ठीक है ना। बाकी आप सभी को पता है ग्रेट मतलब महान होता है, अनसेफ मतलब असुरक्षित होता है, क्विक मतलब क्या होता है दोस्तों, द्रुतगामी, ठीक है ना। चलिए आगे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कर रहा है एक्सोटिक। ध्यान से देखिएगा, इकसठ से लेकर ओनली तिरसठ तक दोस्तों क्या कर रहा था, आपको अपोजिट बताना है, अपोजिट बताना था, ठीक है ना। अब यहाँ पे आपको बताना है दोस्तों। चलिए क्वेश्चन कह रहा है एक्सोटिक, यहाँ पे in question sixty four to sixty six out of the four alternative choose the one which best expresses the meaning of the given word and mark in it in the answer sheet. यानी कि यहाँ पे आपको सिनोनिम्स बताना है, आगे क्या लेकर चलना है, सिनोनिम्स लेकर चलना है, ठीक है ना। देखिए ध्यान से, एक्सोटिक का मतलब क्या होता है, एक्सोटिक का मतलब विदेशागत, विदेशज, देख लीजिए विदेशी आकर्षक, ठीक है ना। और इसका पर्यायवाची शब्द क्या हो जाएगा दोस्तों, अट्रैक्टिव। अट्रैक्टिव मतलब होता है आकर्षक, मोहक। और अट्रैक्टिव के अदर जो फॉर्म है ग्लैमरस, इंपॉर्टेंट, फैसिनेटेड, ये सब जो है अदर इसके हैं, ठीक है ना। चलिए यानी कि अब आपका यहाँ पे ऑप्शन हो जाएगा सी एक्सोटिक का, ठीक है ना। चलिए दोस्तों आगे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है बॉन्डेज। बॉन्डेज, बॉन्डेज का मतलब दोस्तों क्या होता है, बॉन्डेज का मतलब होता है दास्ता या गुलामी। जी हाँ दोस्तों, जो बॉन्डेज का अर्थ होता है वो होता है दास्ता या गुलामी। तो दोस्तों इसका जो समानार्थी शब्द होता है स्लेवरी। स्लेवरी मतलब भी वही चीज होता है जो बॉन्डेज का मतलब होता है, ठीक है ना। बॉन्डेज मतलब होता है दास्ता या गुलामी, तो स्लेवरी का मतलब भी वही होता है दास्ता या गुलामी। अदर क्या हो जाएगा, चेंज हो जाएगा, इंस्लेवमेंट हो जाएगा, सब्जेगेशन हो जाएगा, ये सब चीजें भी हैं, ठीक है ना। दोस्तों आराम से वीडियो को अंत तक देखिए तो ही जाकर आप एग्जाम में कर पाओगे, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन है सिक्सटी सिक्स निम्बल। दोस्तों हम बात करेंगे निम्बल का मतलब क्या होता है। निम्बल की अगर हम बात करेंगे दोस्तों, ध्यान से चीज़ों को देखिएगा। निम्बल का अर्थ होता है फुर्तीला एवं दक्ष। जी हाँ दोस्तों, निम्बल का जो अर्थ होता है वो होता है फुर्तीला एवं दक्ष। किसी काम को करने में निपुण हो उसी को हम फुर्तीला दक्ष बोलते हैं, कुशाग्र बुद्धि हो। अब यहाँ पे जो इसका होने वाला option, option D, option D दोस्तों एगेल मतलब भी वही होता है, एगेल मतलब उसका मतलब भी वही होता है, कुशाग्र बुद्धि, फुर्तीला, दक्ष। अगर हम अदर ऑप्शन की बात करेंगे निम्बल के पर्यायवाची की, तो एडेप्ट, एड्रॉइट, स्पिरिटली भी हो जाएगा, ठीक है ना। स्किल्ड मतलब आप जानते हो दोस्तों कुशल होता है। यहाँ पे सडन मतलब दोस्तों आप सभी को पता है एकाग्र, अचानक होता है, ठीक है ना। और स्ट्रेंज मतलब होता है दोस्तों अजनबी। ये सारी चीज़ आप देखिए अदर ऑप्शन की तरफ अगर आप नहीं जाते हैं ना तो फिर कहीं ना कहीं आप अपने आप के लिए प्रॉब्लम क्रिएट करते हैं। अदर ऑप्शन भी थोड़ा चेक करते रहिए। क्वेश्चन 66 देखिए क्वेश्चन धीरे धीरे जो है ना डिफिकल्ट टाइप का आ रहा है। यहाँ कह रहा है 67 से लेकर 69 तक आपको चार अल्टरनेटिव दिए हैं और उसमें ईडियम फ्रेजेज हैं। क्या है? ईडियम फ्रेजेज हैं जो अंडरलाइन करके हैं। दोस्तों यहाँ पे देखिएगा कीप है यहाँ पे the wool from the door, ये ईडियम फ्रेजेज है। आपको इसका राइट जो है यहाँ पे ऑप्शन चूज करना है, ठीक है। Soaring prices made it difficult for the poor to keep the wool from the door, यानी कि इसका ऑप्शन जो हो जाएगा दोस्तों यहाँ पे keep the wool from the door, इसका मतलब ये होता है दोस्तों एवॉइड स्टारवेशन। क्या होता है? Avoid starvation, to obtain sufficient to sustain life, to avoid dying of hunger, यानी कि भूखे मरने से बचना। जी हाँ दोस्तों, अगर हम ऐसे कहें भूखा मरने से बचना तो गलत नहीं होगा, ठीक है ना। भूखे मरने से बचना इसका मेन थीम होता है, इसका मेन अर्थ होता है भूखा मरने से बचना। क्या होता है? भूखा मरने से बचना। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे फिलहाल के लिए बी के साथ जाते हैं, एवॉइड स्टारवेशन। स्टारवेशन मतलब पता आपको भूखा मरने से बचना होता है, तो ऑप्शन नंबर हम बी के साथ दोस्तों चले जाते हैं, ठीक है ना। यहाँ पे चीज़ों को सम, समझ लीजिए। यहाँ पे दोस्तों एक्सप्लेनेशन के साथ मैं हमेशा चीज़ों को लेकर चलता हूँ, ठीक है। क्वेश्चन 68 दे रखा है, however much you try to conceal the matter she is sure to smell a rat. दोस्तों सबसे पहले समझिए स्मेल ए रेट का अर्थ क्या होता है। दोस्तों बात करेंगे स्मेल ए रेट का कुछ अनुचित होने का संदेह लगना। जी हाँ दोस्तों, स्मेल ए रेट का कुछ अनुचित होने का संदेह लगना, ठीक है ना, ये होता है। तो हम फिलहाल के लिए यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए के साथ जाएंगे, सस्पेक्ट दैट समथिंग रॉन्ग, यानी कि कुछ गलत होने का क्या लगना, संदेह, संदेह लगना, ठीक है ना, ये सब चीज़ें होती हैं। दोस्तों चलिए वीडियो को एंड करते हैं। अच्छा लगे लाइक और शेयर जरूर करिएगा दोस्तों। और भी क्लासेज हैं इसके लिए ना, डीडीए के लिए, एनसीटी के लिए, और प्लेलिस्ट में BIS 2020 क्लासेज करके आप सभी लोग जरूर जाकर देख लीजिए, ठीक है ना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक देखते रहिए Examtakwarriors।